हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही लजीज और बेहद आसानी से बनकर तैयार होने वाले chicken aloo pulao की recipe. तो pulao को किस तरह से खुशबूदार बनाया जाता है और खिला खिला सा बनेगा, ये आज की वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। बस आपने recipe को शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करना है। recipe अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं है चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए अब हम इसमें मज़ेदार और आसान सी pulao की recipe को बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देखें हमने अपना यहाँ पर एक अदद खुला बर्तन ले लिया और इसमें एक कप हमने ऑयल शामिल कर दिया। ऑयल को हल्का सा गर्म करने के बाद इसमें प्याज डाल देनी है। दो अदद प्याज लिया, इसको हमने स्लाइस में काट लिया, तो ये हम इसमें डालते हैं और अच्छे से मिक्स करके प्याज को हमने फ्राई करना है। लाइट गोल्डन सा कलर प्याज का होना चाहिए। और इस तरह से क्योंकि कुछ pulao होते हैं जिस तरह से प्याज को उसमें जब सोटे किया जाता है वो हम वाइट pulao बनाते हैं, लेकिन ये जो हमारी pulao की recipe आज की बहुत ही ज़बरदस्त है। तो देखिए यहाँ पर प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो हाफ़ टी स्पून हमने इसमें ब्लैक पेपर शामिल कर दिया और उसके अलावा दो टुकड़े हमने दालचीनी के ऐड कर दिए, छः अदद लौंग और दो अदद बड़ी इलायची और उसके साथ ही वन टेबल स्पून हमने ज़ीरा ऐड कर दिया। तो ये कुछ खड़े मसाले हैं जो हमने इस वक्त इसमें डालने थे, ये हम इसमें शामिल कर देते हैं और जस्ट चंद सेकंड्स के लिए हम इनको भून लेंगे, इनका अच्छा सा फ्लेवर आ जाए ऑयल में। और थोड़ी सी देर भुनाई करने के बाद इसमें डाल देना one and half table spoon लहसुन अदरक का पेस्ट। फ्रेश लहसुन अदरक का पेस्ट लिए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक लहसुन अदरक के पेस्ट की अच्छी भुनाई करेंगे। जब भी लहसुन अदरक के पेस्ट की अच्छी भुनाई की जाती है तो उसमें मज़ेदार फ्लेवर भी आता है और प्यारी सी खुशबू भी आ जाती है। अब साथ ही हम इसमें डाल देंगे one tablespoon crushed green chilli, यानी कि एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पर एक खाने का चम्मच लिया ये कुटी हुई हरी मिर्चें, ये हम इसमें डाल देते हैं। और क्योंकि हम बना रहे हैं अपना chicken aloo pulao की recipe तो इसमें और मसाले कुछ भी नहीं जाएंगे, ये हम इसमें हरी मिर्चें डालेंगे, इसी से जो स्पाइस का लेवल आना वो आएगा। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो अदद टमाटर और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आप लोग थोड़ा सा स्पाइस लेवल इंक्रीज़ करना चाह रहे हैं तो हरी मिर्चें इसमें ज़्यादा डाल दीजिएगा। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे सबसे पहले नमक। तो नमक मैंने लिया वन टीस्पून, देखिए पहले मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें डाल देंगे नमक। ये वन टीस्पून लिया है, ये इसमें शामिल कर देते हैं। नमक आप लोग टोटली अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें। और इस स्टेज पे हमने नमक इसलिए डाल दिया ताकि टमाटर जो है वो भी जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। और देखें यहाँ पर टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें साथ ही पहले डाल देंगे chicken. मैंने हाफ़ के जी chicken लिया, आप लोगों ने जितने अपना pulao बनाना उस हिसाब से chicken ले लें और चावल ले लें। तो ये हाफ़ के जी chicken डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और chicken की हम कर लेंगे भुनाई। तो बेहद आसान recipe है, अगर आप शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करते रहेंगे तो इंशाल्लाह आपका बहुत लजीज pulao तैयार होगा। और अब chicken को देखें हमने अच्छे से मिक्स करते हुए chicken का जब कलर वाइट हो गया तो इस स्टेज पे हम इसमें आलू डाल देंगे। ये हमने यहाँ पर दो अदद लिया, बस इतने काफ़ी होंगे। ये डालकर एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसमें कुछ मसाले डालते हैं अपने। तो सबसे पहले वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर शामिल कर देंगे और उसके साथ ही वन टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर शामिल करेंगे और इसके बाद ये यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून सौंफ पाउडर ऐड किया, ये मैं अभी आपको बताती हूँ क्यों किया। और साथ ही one teaspoon red chilli flakes add कर देंगे और अब कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो बात कर लेते हैं, हमने सौंफ पाउडर क्यों ऐड किया। यकीन करें जब आप किसी भी pulao में सौंफ का पाउडर ऐड करते हो तो उससे इतनी ज़बरदस्त खुशबू आती है कि pulao बहुत ही खुशबूदार बनकर तैयार होता है और उसकी पूरे घर में खुशबुएँ फैली होती हैं और दूसरा फ्लेवर भी इंक्रीज़ होता है। तो आप लोग भी ये सौंफ पाउडर को pulao में ज़रूर से ऐड कीजिएगा एक बार। जब आप लोग ऐड कर लेंगे तो फिर अपनी हर pulao की recipe में डालने पर मजबूर हो जाएंगे, इतना टेस्ट अच्छा होगा। आप देखें अच्छे से डालते हुए हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे मसालों को आलू और chicken के साथ। तो ये देखें यहाँ पर हमने भुनाई माशाल्लाह से कर ली है और बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है भुनाई की। तो इस स्टेज पे फ्लेम को कर लेंगे लो और थ्री टेबल स्पून तकरीबन हम इसमें दही ऐड कर देंगे और दही ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना। तो जब भी आप लोग दही ऐड किया करें फ्लेम को लो कर लिया करें, नहीं तो अगर हाई फ्लेम पर ऐड कर देंगे तो दही फट जाता है, दानेदार हो जाता है और फिर वो अच्छा नहीं लगता pulao में। तो आप देखें अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसे इतना पकाएंगे कि जो हमारा chicken है वो अच्छे से टेंडर हो जाए और जो दही का पानी है ये भी अच्छे से ड्राई हो जाए। दस मिनट गुजर जाने के बाद यहाँ पर अब हम कवर हटा देते हैं और माशाल्लाह सुबहान अल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है इस वक्त किचन में, बहुत ही लजीज। और लुक देखें माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त आई है भुनाई, क्योंकि जब आप लोग अच्छी करेंगे biryani की या pulao के कौरमे की तो डेफिनेटली आपका pulao बहुत ही लजीज बनकर तैयार होगा। एक बार बस हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। chicken भी देखें फुली टेंडर हो चुका है और आलू भी अच्छे से टेंडर हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैंने तीन गिलास चावलों का लिया है तो उसके हिसाब से मैं इसमें तीन गिलास ही पानी के ऐड कर रही हूँ। ये डाल देते हैं। अब यहाँ पर भी काफ़ी लोग कुछ गलती करते हैं, पानी ज़्यादा डाल देते हैं, चावलों को कम चाहिए होता है ज़्यादा डाल देते हैं और फिर बाद में चावलों की खिचड़ी बन जाती है। इसीलिए आप लोगों ने इस बात को मद्देनज़र रखना है, आप लोगों के चावलों की क्वालिटी कैसी है उस हिसाब से पानी डालिएगा। कुछ चावल ज़्यादा पानी लेते हैं और कुछ चावल कम लेते हैं, तो ये भी छोटी सी एक टिप है, आप लोग इसको ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। साथ ही अब हम इसमें चार से पाँच अदद हरी मिर्चें ली हैं, ये हम इसमें शामिल कर देते हैं और कवर लगा देंगे। कवर लगा के एक बॉयल आने देते हैं, फिर हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें जब तक यहाँ पर बॉयल आ रहा है, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप लोग इन रेसिपीज़ को ट्राई कर सकें। देखिए यहाँ पर पानी को बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चावल। ये जो हमने तीन गिलास चावल लिए इनको पहले ही हमने भिगो के रख दिया था पानी में, और अब हम ये शामिल कर देते हैं। और चावल ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। और अच्छे से मिक्स करने के बाद आप लोग इसमें नमक चेक कर लें, अगर आप लोगों को कम लग रहा है तो आप लोग इसमें और ऐड कर लें, क्योंकि हर घर का नमक का हिसाब डिफरेंट होता है, इसलिए आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें। तो लीजिए माशाल्लाह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त pulao तैयार होने वाला है। अब हम इसे कवर लगा के दस से पंद्रह मिनट के लिए दम पर रख देंगे। तो इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ biryani की बहुत मज़ेदार मज़ेदार recipe शेयर की और अभी रिसेंटली मैंने आप लोगों के साथ दावत इफ़्तार का एक बहुत अच्छा और परफेक्ट मेन्यू शेयर किया जिसमें हमने biryani भी बनाई थी, तो वो भी बहुत मज़ेदार है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम यहाँ पर दम लगाते हैं 10 से 15 मिनट के लिए और फिर डिश आउट करके आपसे इस मज़ेदार से pulao की फाइनल लुक शेयर करते हैं। तो लीजिए व्यूअर्स, देखें माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत ही ज़बरदस्त लजीज और खुशबूदार chicken aloo pulao बनकर तैयार हो चुका है। तो अगर आज से पहले आप लोगों ने ये pulao की recipe नहीं ट्राई की, आप इसको ज़रूर से बनाएं, बहुत ही लजीज है। आप लोग इसको इफ्तार में बना सकते हैं क्योंकि स्पाइसेस इसमें हमने बिल्कुल भी ऐड नहीं किए। तो आप लोग इस recipe को ज़रूर से ट्राई करें। recipe अगर अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो आप लोग इस pulao को किसी भी दावत में बना सकते हैं। हम फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।